हेलो स्टूडेंट्स, आज की अपनी इस वीडियो में हम varietal identification through grow out test पढ़ेंगे। मतलब कि हम ग्रो आउट टेस्ट डिस्कस करेंगे, जिसको जीओटी भी कहते हैं। और ये जो टेस्ट है बेसिकली, ये जब हम सीड सर्टिफिकेशन होता है तो वहाँ पे जेनेटिक प्योरिटी आइडेंटिफाई करने के लिए किया जाता है। मतलब कि कितने परसेंट जेनेटिक प्योरिटी है जो हमने अभी जो अपना जो सीड सैंपल लाया है, जो हमने अभी सीड लॉट रेडी किया है, मतलब जो सर्टिफाइड सीड, मतलब सर्टिफिकेशन से पहले इस उसकी जेनेटिक प्योरिटी आइडेंटिफाई करनी है, हमें डिटरमाइन करनी है, उसके लिए ये जीओटी होता है, ग्रो आउट टेस्ट। तो ग्रो आउट टेस्ट होता क्या है बेसिकली, ये एक टेस्ट है which is conducted to determine the genetic purity of a given seed lot. तो जो भी हमारा सीड लॉट है, जो भी हमने रेडी किया है, उसकी हमें जेनेटिक प्योरिटी आइडेंटिफाई करनी है, उसके लिए हम ग्रो आउट टेस्ट करते हैं। The determination is based on the observation of such plant characteristics of the variety which are least influenced by the environment and are highly heritable. तो बेसिकली जो ये हम जेनेटिक प्योरिटी आइडेंटिफाई करते हैं, ये आइडेंटिफाई करना हमारा उन कैरेक्टर्स के बेस पे करते हैं प्लांट के, जिन पे इन्वायरमेंट का ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है और जिनकी हेरिटेबिलिटी भी ज़्यादा है। जैसे फॉर एग्जांपल जो आपकी, अगर हम देखो जो कलर होता है, जो प्लांट का कलर है, या जो फॉर एग्जांपल लीफ का कलर है, या जो फ्लावर का कलर है, या फ्लावर के जो आपकी उस पर्टिकुलर प्लांट के ऊपर फ्लावर आता कहाँ है, पोजीशन क्या है, ये सब ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिनकी हेरिटेबिलिटी भी ज़्यादा होती है और जो इन्वायरमेंट का उन पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो हम क्या करते हैं, जो भी हमारा सैंपल है उसको ग्रो करके देखते हैं और उसके जो भी ये प्लांट्स के कैरेक्टर्स हैं, फिनोटिपिक कैरेक्टर जो हमें बाहर से देखने पे पता चल जाते हैं, उनको हम एक स्टैंडर्ड, एक चेक के साथ कंपेयर करते हैं। ठीक है, जो चेक है उसकी सपोज हंड्रेड परसेंट जेनेटिक प्योरिटी है, तो ये हंड्रेड, इसके जितने भी प्लांट कैरेक्टर्स हैं वो जो हमारी वैरायटी कंसर्न है, जिस वैरायटी का हम सीड प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको लेके उसके सारे कैरेक्टर्स हैं इसमें, मतलब कि ये उस वैरायटी का hundred percent genetically pure seed है। इसको हमने एज ए स्टैंडर्ड लगा लिया फील्ड में, और इसी के पास हम क्या करेंगे, अपना जो सैंपल है जो अभी हमने सीड रेडी किया है, जिसकी हमें क्या करनी है, आइडेंटिफाई करनी है जेनेटिक प्योरिटी, उसको लगा लेंगे और उसके जो प्लांट कैरेक्टर्स हैं उनको हम अपने स्टैंडर्ड के साथ मैच करके देखेंगे कि अच्छा स्टैंडर्ड की हाइट हंड्रेड सेंटीमीटर है, हमारे जो प्लांट है उनकी हाइट भी हंड्रेड सेंटीमीटर है, जो हमने अभी सीड लॉट रेडी किया है उसका जो सैंपल है, इसकी जो लीफ है सपोज़ उनका कलर लाइट ग्रीन है तो हम देखेंगे कि जो हमारा हंड्रेड परसेंट जेनेटिकली प्योर जो आपका स्टैंडर्ड है उसकी लीफ का कलर इसके कलर से मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। और भी जो कैरेक्टर्स हैं, फ्लावर का कलर कि सेम है या नहीं है, तो ऐसे करके हम आइडेंटिफाई करते हैं कि जो हमारा सीड लॉट है, जो भी अभी हमने सीड तैयार किया है जिसका सर्टिफिकेशन करवाना है, उसकी जेनेटिक प्योरिटी कितनी है। यानी कि अगर वो हंड्रेड परसेंट आइडेंटिकल है स्टैंडर्ड के साथ में जो हमारा सैंपल है, तो हम कहेंगे कि उसकी हंड्रेड परसेंट जेनेटिक प्योरिटी है। या अगर उसमें एक, एक परसेंट कुछ मिक्सचर है कि, तो वो उसकी ninety nine percent genetic purity है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, जेनेटिक प्योरिटी आइडेंटिफाई करते हैं ग्रो आउट टेस्ट के बेसिस पे। ग्रो आउट का मतलब ये है कि जो हमने सपोज़ अभी सीड रेडी किया है ना, हमने सीड प्रोड्यूस कर लिया, यहाँ से हार्वेस्ट कर लिया, ये हमारा सीड लॉट है। इसमें से हम कुछ सैंपल्स ड्रॉ करेंगे, सैंपल्स लेंगे। जब हम सीड सर्टिफिकेशन करवाते हैं ना, तो तब क्या होता है, हमें आइडेंटिफाई करना होता है physical purity, genetic purity, germination percentage, ये सारे जो कैरेक्टर्स होते हैं ये आइडेंटिफाई करने होते हैं। तो तब हमें ज़रूरत पड़ती है ग्रो आउट टेस्ट की। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से जितना हमारा सीड प्रोड्यूस हुआ है उसमें से रैंडमली सैंपल ले लेंगे, उन सैंपल को मिक्स करके हम क्या करेंगे, अपना सैंपल रेडी करेंगे और स्टैंडर्ड के साथ इसको ग्रो करेंगे फील्ड पे, और इनको हम एक दूसरे के साथ कंपेयर करके देखेंगे। ये स्टैंडर्ड है, इसकी हंड्रेड परसेंट जेनेटिक प्योरिटी है, तो इसके कैरेक्टर्स जो हैं वो हंड्रेड परसेंट प्योर है, हमारी वैरायटी के हैं, ठीक है। तो हम इस जो हमारा सैंपल है उसके भी सारे कैरेक्टर्स मैच करके देखेंगे अपने स्टैंडर्ड के साथ। अगर वो हंड्रेड परसेंट मैच हो रहे हैं, यानी कि किसी भी प्लांट के कैरेक्टर यहाँ पे इससे डिफरेंट नहीं है जो हमारा स्टैंडर्ड है, तो फिर इसकी प्योरिटी हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। सपोज़ यहाँ आपने क्या किए थे, आपने सौ प्लांट लगाए थे आपने जो सैंपल था उसमें, इसमें देखा आपने सौ में से नाइन्टी पर नाइन्टी एट जो प्लांट है वो तो बिल्कुल स्टैंडर्ड के जैसे हैं, लेकिन दो जो प्लांट है वो अलग है, यानी कि इसमें कह सकते हो कि टू परसेंट इसमें क्या है, इम्प्योरिटी है। ये इसकी जो जेनेटिक प्योरिटी कितनी हो जाएगी, नाइन्टी एट परसेंट हो जाएगी। तो आगे हम देखेंगे कि प्रोसीजर क्या होता है ग्रो आउट टेस्ट का, कैसे कंडक्ट करते हैं, इसमें हम वीडियो में सब कुछ पढ़ेंगे। जेनेटिक प्योरिटी ऑफ सीड क्या है, basically true trueness to its type, यानी कि ये बिल्कुल ट्रू टू टाइप होने चाहिए। अगर यहाँ पे हमने जितना सीड प्रोड्यूस किया है उसमें जितने भी सीड हैं वो सारे के सारे हमारी वैरायटी के होने चाहिए। सपोज़ हमारी वैरायटी वी वन है जिसका हमने सीड प्रोड्यूस किया है, तो ये सारे सीड वी वन को ही बिलोंग करने चाहिए। ऐसा ना हो कि इसमें वी वैरायटी वी टू का कुछ मिक्सचर हो गया हो। तो ट्रूनेस टू टाइप हमारी डिटरमाइन करती है, हमें बताती है कि जो भी प्लांट है वो सारे ही उस पर्टिकुलर वैरायटी को बिलोंग करते हैं, जो सारा सीड है जो उसका हमने सीड प्रोड्यूस किया है।
If the produced seed possesses all the genetic qualities that breeder has placed in the variety concerned, it is said to be genetically pure. तो हम ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। If there is any deterioration or change in the genetic makeup or DNA of the variety during seed production, it would definitely decrease or change its performance, that is yield, genetic resistance or disease resistance etc. कहने का मतलब है कि ये हमारी वैरायटी है we one, ये प्लांट ब्रीडर ने रेडी की है, ठीक है। तो प्लांट ब्रीडर ने कहा कि इसके ये ये कैरेक्टर्स हैं इस वैरायटी में, ये डिजीज़ रेजिस्टेंस भी है। सपोज़ ये वीट है फॉर एग्जांपल, तो इसमें क्या है आपकी जो येलो रस्ट है उसके अगेंस्ट भी रेजिस्टेंस है, ब्राउन रस्ट के अगेंस्ट भी रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो अगर मान लो इस इसमें जीन होंगे ना, येलो रस्ट रेजिस्टेंस के भी जीन होंगे, ब्राउन रस्ट रेजिस्टेंस के भी जीन होंगे। सपोज़ उन जीन में कोई चेंज आ गया है ना, जेनेटिक मेकअप मतलब जो उसमें जीन है, जो डीएनए है, अगर उसमें कुछ चेंज आ गया तो हो सकता है अब उस चेंज की वजह से जो आपका चेंज आया है आपका सीड प्रोडक्शन के दौरान, उसकी वजह से अब ये रेजिस्टेंस शो ही ना करें यहाँ पे, ठीक है, वो ससेप्टेबल हो जाए। तो बेसिकली कुछ ना कुछ कैरेक्टर्स में डिफरेंस आ जाता है, उसकी परफॉर्मेंस में कमी आ जाती है। जब क्या होता है, कोई जेनेटिक चेंज आ जाता है, मतलब कि उसकी जेनेटिक प्योरिटी अगर मेंटेन नहीं है तो क्या हो जाएगा, फिर उसमें कोई चेंज आ जाएगा उसके जीन्स में, और जिसकी वजह से उसकी परफॉर्मेंस में क्या आ जाएगा, रिडक्शन आ जाएगा। तो जेनेटिक प्योरिटी का डायरेक्ट इफेक्ट होता है हमारा अल्टीमेट जो यील्ड होती है उस वैरायटी की उस पर, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर है कि क्या है जेनेटिक प्योरिटी और ग्रो आउट टेस्ट हम क्यों करते हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ ग्रो आउट टेस्ट और इसकी एप्लीकेबिलिटी क्या है। सबसे पहले जो मेन ऑब्जेक्टिव है, to determine the genetic purity status of the given seed lot of a notified kind of variety और हाइब्रिड। तो बेसिकली जिसका अभी हमने सीड प्रोड्यूस किया है, जिसका हमें सर्टिफिकेशन करवाना है, because हमने अपनी पुरानी वीडियो में भी पढ़ा है कि जो सर्टिफिकेशन है वो आपका हमें कराना होता है, तभी वो हमारा क्या बनता है, सर्टिफाइड सीड बनता है। हमने डिफरेंट क्लासेस ऑफ सीड पढ़ी, न्यूक्लियस सीड होता है, उससे ब्रीडर सीड बनता है, ब्रीडर सीड की प्रोजनी है फाउंडेशन सीड, और फाउंडेशन सीड से बनता है सर्टिफाइड सीड। और ये सर्टिफाइड कब होता है, जब हम इसका सीड सर्टिफिकेशन करवाते हैं और सीड सर्टिफाइड सीड ही हम फार्मर्स को सेल करते हैं, ठीक है। यानी फार्मर्स जो अपने फील्ड पे ग्रो करते हैं वो कौन सा होता है, सर्टिफाइड सीड होता है। और सर्टिफाइड क्यों होता है ये, because जो सर्टिफिकेशन एजेंसी है जो आपकी बनाई गई है, स्टेट सीड सर्टिफिकेशन एजेंसीज होती हैं, वो इसको सर्टिफाई करती हैं, यानी कि वो उसकी क्वालिटी की पूरी जांच करेंगी, उसको एसेस करेंगी क्वालिटी को, फिजिकल जो आपकी उसकी प्योरिटी है, जेनेटिक प्योरिटी है, जर्मिनेशन कितना है उस वैरायटी का, मॉइस्चर कंटेंट क्या है सीड का, ये सारे पैरामीटर्स वो देखेंगे और फिर वो उसको क्या देंगे, सर्टिफाई सर्टिफिकेशन दे देंगे, सर्टिफिकेट दे देंगे कि ये बिल्कुल अच्छा है सीड आपका, जेनेटिकली प्योर है, इसको अगर आप यूज़ करोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपका उस वैरायटी की जितनी भी यील्ड है, यील्ड पोटेंशियल है, वो आपको हायर यील्ड मिलेगी और आपको डिजीज़ रेजिस्टेंस अगर उस वैरायटी में है वो भी मिलेगी। तो एक तरीके से ये क्वालिटी को एश्योर करता है सीड की। तो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव हो गया कि जेनेटिक प्योरिटी हम पता लगाते हैं ग्रो आउट टेस्ट से। सेकेंड है कि to the extent to which the sample in question conform to the prescribed standard of the concern variety. दूसरा क्या है कि जो भी हमारा सैंपल है, यानी कि हमने एक सीड लॉट तैयार किया, ये सीड प्रोड्यूस कर लिया हमने अपने फील्ड पे। अब इस सीड से जो हम सैंपल लिया है हमने, कि उसका वो कितना आपका प्योर है, यानी कि इसमें कोई मिक्सचर तो नहीं है अदर वैरायटी का, या क्या सारा सीड ही आपका जो कंसर्न वैरायटी है जिसका आप सीड प्रोड्यूस कर रहे हो। कई बार ऐसा होता है ना कि आप वैरायटी वी वन का सीड प्रोड्यूस कर रहे हो, आपने नियर बाई फील्ड में ही वैरायटी we to का सीड भी प्रोड्यूस कर रहे हो, सेम क्रॉप है, सपोज व्हीट है क्रॉप गेहूँ की, आपने वैरायटी वी वन का सीड प्रोड्यूस किया, यहाँ पे वैरायटी we to का, तो हो सकता है थोड़ा बहुत मिक्सचर हो गया हो इसमें, तो आपका जो मिक्सचर है वो क्या करेगा क्रिएट, उससे कि आपकी जेनेटिक प्योरिटी, फिजिकल प्योरिटी कम हो जाएगी आपकी वैरायटी की। तो हम ग्रो आउट टेस्ट से पता लगा सकते हैं कि उसकी प्योरिटी कितनी परसेंट है। Then the test is required to be conducted for checking the seller's label with respect to genetic purity status of the seed lot under the provision of Seed Act 1966। तो सीड एक्ट 1966 में ये प्रोविज़न है ना कि आपको इसकी, अगर आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो उसकी प्योरिटी तो चेक करनी पड़ेगी। तो बेसिकली अगर आपके पास कोई आपका सेलर है, सपोज़ आप सेल करते हो सीड, आपके पास सर्ट, आप कह रहे हो कि ये हमारा सर्टिफाइड सीड है, तो जो सर्टिफिकेशन एजेंसी है वो उसका स्टेटस भी चेक कर सकती है कि उसकी प्योरिटी कितनी है, उसके लिए भी हम ग्रो आउट टेस्ट यूज़ करते हैं। In addition, grow out test can be also be used as a measure to जज the efficacy of the certification agency और द इंस्पेक्टर. सपोज क्या है किया, सर्टिफिकेशन एजेंसी ने आपको सर्टिफाई सर्टिफिकेशन सर्टिफिकेट दे दिया, जो भी सीड इंस्पेक्टर था उसने कहा कि इसकी तो ये तो प्योर है सीड, आपको सर्टिफिकेशन दे दिया है, आप अपना सर्टिफाइड सीड बेच रहे हो, ठीक है। तो कई बार उसकी कि उसने कितना एफिशिएंटली आपका सीड को चेक किया है सेलर के, तो उसके लिए भी हम ग्रो आउट टेस्ट कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि आपको सर्टिफिकेट मिल गया, बट हो सकता है जो सीड इंस्पेक्टर है या सर्टिफिकेशन एजेंसी उन्होंने अच्छे से चेक ना किया हो आपकी जो जेनेटिक प्योरिटी है, फिजिकल प्योरिटी है, तो हम क्या कर सकते हैं, ग्रो आउट टेस्ट कर सकते हैं और हमें देख सकते हैं कि कितना एफिशिएंटली काम कर रही है जो सर्टिफिकेशन एजेंसी है या सीड इंस्पेक्टर है उस पर्टिकुलर एरिया का।
तो उसके लिए भी ये यूज़ होता है। फील्ड ऑफ एप्लीकेबिलिटी का मतलब होता है कि ये कहाँ एप्लीकेबल है। तो हमने पहले डिस्कस कर लिया है कि बेसिकली ये आपका जेनेटिक कंटामिनेशन को अवॉइड करने के लिए यूज़ होता है, यानी कि जेनेटिक प्यूरिटी उसकी है या नहीं है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, ग्रो आउट टेस्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। और सीड सर्टिफिकेशन के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपने जेनेटिक प्यूरिटी आपकी चेक हुई हो। सर्टिफिकेट हमने पहले बता दिया है कि अगर आपका सीड लॉट है, आपने ये प्रोड्यूस किया, आपके पास फाउंडेशन सीड था, आपने फील्ड पे लगाया और आपने प्रोड्यूस कर ली फाउंडेशन सीड की प्रोजेनी। अभी ये सर्टिफाइड सीड नहीं बना है। सर्टिफाइड कब बनेगा ये जो सीड है, जब इसका सर्टिफिकेशन हो जाएगा। और सर्टिफिकेशन करवाने के लिए आपको जो आपका सीड इंस्पेक्टर है वो सैंपल लेके जाएगा आपके फील्ड से और उसके फिजिकल प्योरिटी देखेगा, उसकी जेनेटिक प्योरिटी देखेगा, है ना, और उसका जो जर्मिनेशन परसेंटेज है, मॉइस्चर कंटेंट है, वो सब असेसमेंट होगा। तो जो जेनेटिक प्योरिटी है उसको असेस करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, generally grow out test use करते हैं। तो ये इसकी क्या है, फील्ड ऑफ एप्लीकेबिलिटी है। अब बारी आ गई कि sample collection grow out test के लिए कितना होना चाहिए, यानी कि जो सीड इंस्पेक्टर आएगा वो कितना बड़ा सैंपल लेके जाएगा। तो जनरली क्रॉप के अकॉर्डिंग होता है ये जो सैंपल का साइज़ होता है। एक किलो सैंपल चाहिए हमें अगर मेज़ क्रॉप है, कॉटन है, ग्राउंडनट है, सोयाबीन है, अदर स्पीशीज़ हैं आपकी इसी जीनस की जिनका साइज़ जो है सीड का वो सेम हो, यानी मेज़, कॉटन, ग्राउंडनट इतना बड़ा अगर सीड है किसी भी स्पीशीज़ का, प्लांट स्पीशीज़ का, उसके लिए वन थाउजेंड ग्राम यानी एक किलो सीड चाहिए जो सैंपल होगा जिसको सीड इंस्पेक्टर कलेक्ट करेगा। अब पाँच सौ ग्राम किसके लिए चाहिए, सॉरघम, व्हीट, पैडी और इन्हीं के जितना अगर साइज़ है किसी और क्रॉप का सीड का तो इतना हमें चाहिए। 250 ग्राम जो बीटा है और स्पीशीज़ हैं आप जो आपकी जिनका सीड जो है बीटा के सीड के सिमिलर होता है। 100 ग्राम चाहिए बाजरा, जूट, और इतना ही बड़ा बाजरा के जितना जैसा होता है ना दाना होता है बाजरे का, जूट का सीड होता है, अगर इतना बड़ा किसी क्रॉप का सीड है तो उसके लिए 100 ग्राम चाहिए। और अगर जैसे पोटैटो है, अगर हमें स्वीट पोटैटो है, पोटैटो है और जिनको वेजिटेटिवली प्रोपोगेट करते हैं जिन क्रॉप को, उनके लिए 250 ट्यूबर अगर पोटैटो है या sweet potato to two fifty tuber चाहिए। प्लांटिंग स्टैक्स, रूट्स, कॉम्स, अगर प्लांटिंग स्टैक्स मतलब कि अगर कोई मान लो शुगर केन है तो उसमें कितने इतने 250 प्लांटिंग स्टैक्स चाहिए हमें, रूट्स चाहिए, कॉर्म चाहिए, मतलब कि डिपेंड करता है कि उस पर्टिकुलर क्रॉप में कौन सा पार्ट हमारा यूज़ होता है वेजिटेटिव प्रोपगेशन के लिए, तो उतना ही उसका क्वांटिटी चाहिए। और जो सैंपल हमारा ड्रॉ करते हैं, सपोज़ ये हमारा बड़ा सीड लॉट है ना, क्विंटल्स में हमारा सीड प्रोड्यूस हुआ है, हुआ है अब इसमें से हम रैंडमली ऐसे सैंपल लेने होते हैं, ठीक है। जो भी सैम्पलिंग प्रोसीजर होता है उसको फॉलो करते हैं। मान लो आपका अगर कंटेनर्स में है तो कंटेनर से हमें कैसे सीड सेलेक्ट करना है, कैसे सैंपल लेना है। रैंडम सैंपल हम ड्रॉ करते हैं, कुछ नंबर होता है सैंपल्स का, फिर उनको हम मिक्स करते हैं, तब हमारा क्या बनता है, सैंपल बनता है, फाइनल सैंपल, जिससे हम क्या करते हैं, ग्रो आउट टेस्ट के लिए यूज़ करते हैं। साइज़ वर्किंग सैंपल का, ये तो हमारा कलेक्शन हो गया सैंपल का कि कितना बड़ा सैंपल कलेक्ट करेंगे। अब जिस पे ग्रो आउट टेस्ट करना है, जिस सैंपल पे, वो कितना बड़ा होना चाहिए, उसमें कितने सीड होने चाहिए। तो जो वर्किंग सैंपल है ग्रो आउट टेस्ट के लिए, इसमें हम क्या करते हैं, जितने हमने सैंपल लिए अभी ऊपर रैंडम सैंपल लिए हमने, उनको हम मिक्सिंग करते हैं और फिर उसको डिवाइड करते हैं, सीड को फिर मिक्स करते हैं, डिवाइड करते हैं, ऐसे करके हम उसको क्या करते हैं, फाइनल सैंपल हम सेलेक्ट करते हैं। और जो मिनिमम पॉपुलेशन होती है आपकी प्लांट्स की, वो लगभग 400 होती है, 400 से कम प्लांट नहीं होने चाहिए। मतलब कि एक बार आपने फील्ड पे लगा दी अपने जो भी आप सैंपल लेके आए हो तो उसमें लगभग 400 प्लांट होने चाहिए, यानी 400 सीड तो होने ही चाहिए। और उसी के साथ आप स्टैंडर्ड के भी प्लांट उतने ही लगाओगे वहाँ पे फील्ड पे। तो जो मिनिमम पॉपुलेशन है वो तो 400 है, बट डिपेंड करता है कि कितने परसेंट जेनेटिक प्योरिटी चाहिए। मान लो किसी क्रॉप में जो हमारा जो सीड एक्ट है ना, उसमें डिफाइन है कि जो सर्टिफाइड सीड है एक पर्टिकुलर क्रॉप का, उसकी कितनी परसेंट जेनेटिक प्योरिटी है एटलीस्ट होनी चाहिए। तो अगर आपकी क्रॉप है उसमें 99.9% जेनेटिक प्योरिटी होनी ही चाहिए। आपको देखना है कि जो सर्टिफिकेशन के पहले ही जो आपका हमारा जो इंडियन सीड एक्ट है 1966, उसमें डिफाइन है कि किस पर्टिकुलर क्रॉप के लिए अगर आपको सर्टिफिकेट लेना है, अपने सीड को सर्टिफाइड सीड बनाना है और उसको बेचना है, तो कितनी परसेंट जेनेटिक प्योरिटी आपको मेंटेन करनी पड़ेगी। तो अगर उस पर्टिकुलर क्रॉप में 99.9% जेनेटिक प्योरिटी है तो आपको 4000 प्लांट का सैंपल लगाना पड़ेगा फील्ड पे। उसको आपको क्या करना पड़ेगा, जो स्टैंडर्ड है उसके साथ आपको कंपेयर करना पड़ेगा। अगर क्रॉप में चाहिए हमें 99.8% जेनेटिक प्योरिटी चाहिए तो 2000 प्लांट हमें लगाने ही पड़ेंगे, तब असेसमेंट होगा, ग्रो आउट टेस्ट तभी कंडक्ट होगा। 99.7% जेनेटिक प्योरिटी अगर आपके क्रॉप में चाहिए कि उन्होंने बोला है कि इतना परसेंट तो जेनेटिकली प्योर होना ही चाहिए आपका सीड उस पर्टिकुलर क्रॉप का, तो 1350 आपके जो है नंबर ऑफ़ प्लांट्स चाहिए। 99.5 के लिए 800 प्लांट चाहिए और 99% और उसके ऊपर अगर है तो तब आपको 400 प्लांट मिनिमम चाहिए, ठीक है। मैक्सिमम परमिसिबल ऑफ टाइप आपको पता ही है कैसे हो जाएंगे। अगर 99.9% जेनेटिक प्योरिटी है तो ऑफ टाइप का मतलब है कि जो उसमें मिक्सिंग है अदर क्रॉप के सीड की या अदर वैरायटी के सीड की, बस वो कितनी होनी चाहिए, 0.1% होनी चाहिए। तो आपको बताइए अगर ये 99.8% जेनेटिकली प्योर है तो उसमें मिक्सिंग कितनी है, कितनी परमिट कितना है मिक्सिंग, 0.2% है। It is like that. However, it was also depend on the maximum permissible off-type plant prescribed for the species under consideration in the Indian minimum seed certification standard. तो अंडर द सीड एक्ट क्या है, minimum seed certification standard already described है हर क्रॉप के लिए कि वीट के लिए कितना होना चाहिए, यानी कि जेनेटिक प्योरिटी कितनी होनी चाहिए और उसी के हिसाब से उसमें कितनी मिक्सिंग परमिसिबल है। मान लो कि फॉर एग्जांपल आपने ये सैंपल लगाया यहाँ पे, ठीक है, फील्ड पे, और आपने स्टैंडर्ड लगा दिया साथ में, ये आपका सैंपल है, ठीक है, 4000 प्लांट का आपने सैंपल लगा दिया है, यहाँ पे आपने स्टैंडर्ड लगा दिया जिसके साथ आपको कंपेयर करना है ना। ये 100% जेनेटिकली प्योर है, इसमें कोई मिक्सिंग नहीं है। यहाँ पे आपने देखा कि जो आपका है ये 99.9% जेनेटिकली प्योर है। इसका क्या मतलब है कि इसमें जितने भी प्लांट हैं उनमें आपके जो 99.9% तो बिल्कुल इसके एग्जैक्ट है, यानी सेम वैरायटी के हैं। जो 0.1% है प्लांट है वो कोई और मिक्सचर है। सपोज़ ये वीट की, वीट का सीड था, वीट की वैरायटी है, इसमें सपोज़ क्या हो गया, मेज़ का सीड मिक्स हो गया, तो जो 0.1% प्लांट है वो मेज़ के रहेंगे, तो ये आपके क्या होंगे इस फील्ड में, ये ऑफ टाइप कहलाएंगे, है ना, कि अलग प्लांट है तो ऑफ टाइप हो गए। तो ये पहले से डिसाइड होता है कि कितना होना चाहिए। सपोज़ उस क्रॉप में 99.9% होना ही चाहिए, बट क्या हुआ, आपकी जो प्योरिटी है वो सिर्फ 99% है, 1% उसमें मिक्सचर हो गया, तो तब आपका क्या है, ये जो रिजेक्ट हो जाएगा जो है, इसको सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, क्योंकि अब इसमें जो फॉर एग्जांपल इसमें 99.9% चाहिए थी जेनेटिक प्योरिटी, बट आपकी कितनी निकली, 99% निकली, तो तब इसको हम क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो इसलिए जो मिनिमम जेनेटिक प्योरिटी है उस पर्टिकुलर क्रॉप की जो पहले से ही सीड सर्टिफिकेशन स्टैंडर्ड में हमारी डिस्क्राइब की गई है, उसको हमें ध्यान में रखना है। देन प्लांटिंग इंस्ट्रक्शंस क्या होंगे आपके। ल-, सबसे पहले हम जब ग्रो आउट टेस्ट करेंगे तो हमें ध्यान रखना है सबसे पहले अपना जो आपकी लोकेशन है ग्रो आउट टेस्ट की, ठीक है। सबसे पहला है location of grow out test. तो ग्रो आउट टेस्ट जनरली हम वहीं करवाते हैं जहाँ पे जो कल्टीवार है, हाइब्रिड है, जहाँ पे जिस एरिया के लिए उसको रिलीज़ किया गया है, या तो हम ऑफ सीज़न नर्सरी में भी ग्रो आउट टेस्ट कर सकते हैं। स्टैंडर्ड सैंपल हमने बता दिया आपको कि स्टैंडर्ड सैंपल क्या होता है, फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं।